नमस्कार दोस्तों, मैं रविंद्र कुशवाहा और मेरे channel Ravindra tech and blogs में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम चौवालीस पॉइंट चार एम एम का कॉइल बनाएंगे। यह सिलेक्शन और पी ऑडियो स्पीकर्स में लगकर आता है। हंड्रेड वाट का speaker होता है जिसमें लग के आता है। यह प्रॉपर मिड बास के लिए यूज होता है। इस speaker में मिड की क्वालिटी काफ़ी अच्छा आता है और यह पी एस सिस्टम में ज़्यादा यूज होता है। तो इस कॉइल के विषय में आज हम डिटेल से जानेंगे। तो दोस्तों अगर ये चौवालीस पॉइंट चार एम एम का कॉइल आपको बनाना हो तो इसके लिए आपको वीडियो पूरा लास्ट तक देखना होगा, बगैर स्किप किए देखना होगा। हम इसके विषय में बारीक से बारीकी चीज़ आज समझाएंगे। तो ये देखिए, ये हमारा पुराना चौवालीस पॉइंट चार एम एम का कॉइल है। यह इस कॉइल से बना हुआ speaker का थ्रो काफ़ी अच्छा होता है। इस ये देखिए हमारा डाई है, इस डाई पे हम कॉइल बनाएंगे और हम आपको डिटेल्स भी बताते जाएंगे। तो सबसे पहले हमने डाई को मशीन पर लगा दिया है और अब इसके ऊपर देखिए हम कैप्टन पेपर में कॉइल बनाएंगे। तो कैप्टन पेपर में जिस सरफेस पे हम कॉइल लपेटेंगे उसको हम पॉलिश पेपर से रेग मार्क से घस लिए हैं, जिससे हमारा कॉइल जो है पेपर को नहीं छोड़ेगा। अक्सर लोग कंप्लेन करते हैं कि रवि भाई हमने कॉइल बनाया बट हमारा कॉइल कैप्टन पेपर में छूट गया, वायर अलग हो गया और कैप्टन पेपर अलग हो गया। तो यहाँ पे आप देख लीजिए, कैप्टन पेपर को आप रेग मार्क से घस लेंगे और जब उसके ऊपर एरालाइट लगाएंगे तो जोड़ काफ़ी मजबूत बनेगा और आपका कॉइल जो है किसी भी हालत में कैप्टन पेपर को नहीं छोड़ेगा। तो इस कैप्टन पेपर के ऊपर हम एरालाइट लगा दिए हैं और यहाँ पे हम पैंतीस gauge D C wire use कर रहे हैं। दोस्तों यह कॉइल दो वायर में बनता है, या तो आप छत्तीस गेज यूज कीजिए या पैंतीस गेज यूज कीजिए। अगर आपको शार्प मिड के लिए कॉइल बनाना है तो प्लीज़ आप छत्तीस गेज यूज कीजिएगा, और अगर आपको मिड बास के लिए कॉइल बनाना है जिसमें थ्रो काफ़ी अच्छा मिले तो पैंतीस गेज आप यूज़ कर सकते हैं। चूँकि हम आठ ओम्स का कॉइल बना रहे हैं तो हम यहाँ चौवन से छप्पन टर्न लपेटेंगे। दोस्तों जब इस कॉइल को हम सिलेक्शन या पी ऑडियो में लगाएंगे तो उस speaker का मुझे थ्रो काफ़ी अच्छा मिलेगा। यहाँ हम एक बात बताना चाहेंगे, आपसे शेयर करना चाहेंगे कि दो इंच के कॉइल और चौवालीस एम एम के कॉइल में ज़्यादा फर्क नहीं होता है, बट जो मिड का थ्रो चौवालीस पॉइंट चार एम एम का कॉइल देता है वो दो इंच का कॉइल पचास एम एम का कॉइल नहीं देता है। तो जब हम इस कॉइल को सिलेक्शन या पी ऑडियो में लगाएंगे और उसमें हम डुअल कोन लगाएंगे तो जो भोंगा इफेक्ट मिलेगा उससे हमारा मिड काफ़ी शार्प और लॉन्ग रेंज में मिलेगा। तो दोस्तों हमारा ये छप्पन टर्न लगभग कंप्लीट हो गया है। तो अब हम इस पर एरालाइट लगा देते हैं। सात नंबर की प्लास्टिक सीट की टुकड़ी से एरालाइट आपको कॉइल के पूरे सरफेस पे फैला लेना है और उसके बाद फिर ये पैंतीस नंबर की गेज की वायर को रिटर्न लपेटना है। यहाँ पर फिर वापस हम छप्पन टर्न लपेटेंगे। यहाँ पे पहला टर्न आपको काफ़ी सावधानी से लपेटना है क्योंकि तार के ऊपर ही तार आएगा। फिर उसके बाद लगातार आपको चिपकाते हुए वायर को लपेटते चला जाना है। तो दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करके कमेंट में बताइएगा आपको क्या अच्छा लगा, एवं अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा।
हम सप्ताह में एक या दो ट्यूटोरियल वीडियो लाते हैं। ट्यूटोरियल वीडियो में क्या रहता है कि हम अपना बाईस से चौबीस वर्षों का जो अनुभव है आपके साथ शेयर करते हैं। कुछ चीज़ें आपको किताबों में मिलेगी, कुछ चीज़ें अनुभव से भी मिलती हैं, तो हम सारा चीज़ शेयर करते हैं, कुछ छिपाते नहीं हैं। लगभग छप्पन टन वायर लपेटा गया है, तो वायर का छेड़ा को हम किनारे में मास्किंग टेप से चिपका देंगे और उसको कट कर देंगे एवं इसके ऊपर एरालाइट लगा करके हीट करेंगे। तो एरालाइट वापस आपको वायर के ऊपर रख लेना है और हल्के हाथों से पूरा फैला लेना है। अगर आप यहाँ हाथों में जोर देंगे, पट्टी जोर से लगाएंगे तो आपका तार लास्ट में बिखर जाएगा। अब इसको हम हीट गन से गर्म कर दे रहे हैं। हीट गन से गर्म करने के पीछे रीज़न ये है कि जो हमारा पहला लेयर का एरालाइट, दूसरा लेयर का एरालाइट और फाइनल लेयर का एरालाइट तीनों पिघल करके आपस में जुड़ जाए और एक अच्छा बाउंडेशन मिल जाए। तो धीरे धीरे घुमाते हुए कॉइल के पूरे सरफेस को हम गर्म कर दे रहे हैं। ये देखिए एरालाइट पिघल करके चमकने लगा है। अब इसके बाद हम वापस पाँच नंबर की सीट से इसको स्मूथली चिकना कर लेंगे, जिससे कॉइल काफ़ी अच्छा दिखेगा। इस यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि कॉइल जिस डायरेक्शन में आपने वाइंडिंग किया है उसके उल्टे डायरेक्शन में आपको पट्टी से घुमाना है, तो आपका कॉइल कभी बिखरेगा नहीं। लेकिन अगर वाइंडिंग वाले डायरेक्शन में आप अगर पट्टी को घुमाएंगे तो आपका कॉइल बिखरने के चांसेस बढ़ जाते हैं। ये देखिए हमारा चौवालीस पॉइंट चार एम एम का कॉइल तैयार हो गया है। अब इसको हम जो है सो भट्टी में पंद्रह से बीस मिनट के लिए सूखने के लिए रख दे रहे हैं। पंद्रह से बीस मिनट में यह सूख करके टाइट हो जाएगा। भट्टी में हम दो सौ वाट के दो बल्ब लगाए हैं और इसको हम बीस मिनट चलाते हैं। ये देखिए हमारा कॉइल सूख करके पक करके तैयार हो गया। अब इसको हम डाई से निकाल लेते हैं। अंदर के डाई की प्लास्टिक को आपको हल्के हाथों से गोल गोल घुमाते हुए निकाल लेना है। यहाँ पे अगर आप प्रेस करेंगे तो कॉइल बैंड हो सकता है, आउट हो सकता है। ये देखिए हमारा चौवालीस एम एम का कॉइल तैयार हो गया है। अब इस पर हम चेपी लगाएंगे। तो चेपी लगाने के लिए एक सात नंबर का जो रोल है उसको हम कॉइल के अंदर डाल करके उसको लॉक कर दे रहे हैं। इससे क्या होगा कि कॉइल पे हम जब चेपी लगाने के लिए प्रेस करेंगे तो कॉइल आउट नहीं होगा। अब जो हमने मास्किंग वायर से टेप को चिपकाया था उसको निकाल करके और माइनस प्लस का छेड़ा जो है तार का निकाल लेते हैं। यहाँ पे आप कभी भी ध्यान रखिएगा, अगर आपका ब्रांडेड speaker है तो जो अंदर का लेयर होगा वो आपका प्लस लेयर होगा और जो बाहर का लेयर होगा वो आपका माइनस छेड़ा निकलेगा। तो ये देखिए हमारा ये अंदर का छेड़ा है, ये हमारा प्लस छेड़ा है, इसको हम गोल गोल घुमा करके निकाल दे रहे हैं। ये हमारा प्लस छेड़ा निकल आया और ये बाहर का छेड़ा माइनस छेड़ा निकल आया। कभी भी आप ध्यान रखिएगा कि अगर ब्रांडेड speaker है तो आपका अंदर का छेड़ा प्लस होगा, बाहर का छेड़ा माइनस होगा। लेकिन अगर असेंबल speaker है तो छेड़े चेंज हो सकते हैं, क्योंकि मैग्नेट अल्टी पल्टी होने पे पोल का जो पॉजिटिव और नेगेटिव है अल्टी पल्टी हो जाता है। अब इस पर हम मास्किंग टेप चिपकाएंगे। तो इसके लिए हम इस पेप सेवन कैप्टन पेपर के ऊपर फैला ले रहे हैं और उसको एक स्पंज की पट्टी से सरफेस में अच्छी तरीके से फैला करके लगा दे रहे हैं। यहाँ पे आपको इस पेप सेवन जो है सो अच्छी तरीके से पूरे कैप्टन पेपर पे फैला लेना है, क्योंकि जब हम मास्किंग टेप के ऊपर भी अपना स्पेप सेवन लगाएंगे तो जॉइंट काफ़ी अच्छा होगा। यहाँ पे आप स्पेप सेवन, फेवी बॉन्ड, जेवी फ्लेक्स या कोई भी चप्पल चिपकाने वाला जो रबर एधेसिव होता है, सुलोचन जिसको बोलते हैं, आप यूज़ कर सकते हैं। हम यहाँ पर स्पेप सेवन ही यूज़ करते हैं। स्पेप सेवन एक लीटर में आता है, उसको हम छोटे से बॉटल में निकाल के रख लेते हैं। तो ये देखिए हमारा मास्किंग टेप है। ये जो है एक इंच में कार्बोनेटेड टेप है। एक्चुअल में परफेक्ट मास्किंग टेप यही होता है, बट जल्दी मिलता नहीं है। ये एक इंच में कटा हुआ मुझे मिल गया था। इस टेप की खूबी यह है कि इसमें रेशेदार पेपर होते हैं और ये फाड़ने पे फटता नहीं है, और जब इस पर एरालाइट लगेगा तो एरालाइट वो जो रेशेदार है उसमें खींच लेता है, तो एरालाइट का बाउंडेशन काफ़ी अच्छा होता है। लेकिन दोस्तों हर चीज़ अवेलेबल नहीं होता है, तो आपको अल्ट्रेशन करके कुछ ना कुछ यूज़ करना होता है। तो जो चेपी का पेपर है, हम कभी कभी नॉर्मल पेपर भी यूज़ करते हैं, लेकिन अगर कार्बोनेटेड पेपर आपको मिले तो आप कार्बोनेटेड पेपर यूज़ कीजिए। कार्बोनेटेड पेपर आपको नहीं मिले तो आप नॉर्मल पेपर भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस चेपी पेपर को हम कैप्टन पेपर के ऊपर काफ़ी अच्छे से टाइट करके चिपका ले रहे हैं, और जहाँ से वायर का छेड़ा निकला हुआ है वहाँ पे हम नाखून से दबा करके फिर एक पतले इसका जो एक्स्ट्रा टेप है उसको काट देंगे, और एक स्क्रू ड्राइवर या किसी भी चीज़ से चेपी का और कैप्टन पेपर के बीच में जो स्पेप सेवन है उसको दबा करके चिपका लेंगे। उससे क्या होगा कि आप अपना स्पेप सेवन जो है काफ़ी अच्छा चिपक जाएगा। और ये हमारा देखिए छेड़ा निकल गया है, इसको हम खींच करके वन साइड कर दे रहे हैं थोड़ा सा, और हम अंदर का शीट जिस पे कॉइल पे जाम किए थे उसको निकाल दे रहे हैं। तो दोस्तों ये हमारा कॉइल लगभग रेडी हो गया है। अब इसको हम speaker पे लगा करके आपको दिखाते हैं। ये चौवालीस पॉइंट चार एम एम का एक speaker है पोल का। तो ये देखिए कॉइल एकदम परफेक्ट बैठ गया है। अब एक दस नंबर की सीट हम बाहर से घुमा देते हैं, तो सात नंबर की सीट हमारा अंदर लगा हुआ है और दस नंबर की सीट बाहर है। तो कॉइल हमारा एकदम परफेक्ट बना है, कहीं घसेगा नहीं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि मेरा ये वीडियो देख करके आप मिड बास या प्रॉपर थ्रो कॉइल चौवालीस पॉइंट चार एम एम का बना सकते हैं। बस यहाँ आपको ध्यान रखना है कि आपको अगर मिड प्रॉपर शार्प काफ़ी ज़्यादा चाहिए तो आपको छत्तीस गेज यूज़ करनी है, और अगर आपको मिड बास चाहिए थ्रो के साथ में तो पैंतीस गेज यूज़ करना है। तो ये देखिए चौवालीस पॉइंट चार एम एम का कॉइल रेडी हो गया है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट में बताइएगा आपको क्या अच्छा लगा। दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों आपका दिन शुभ हो।